नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Rahul Mishra और स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज मैं आपको कार के बोनेट एरिया के नीचे इंजन साइड में ले चलूँगा, जहाँ पे कुछ एक इंपॉर्टेंट पार्ट्स और उनके वर्क के बारे में बताऊँगा। तो चलिए चलते हैं। तो बोनेट ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे एक ड्राइवर साइड में लीवर दिया रहता है, वहाँ इसको आपको पुल करना है। पुल करते ही बोनेट ओपन हो जाता है। उसके बाद बोनेट को हल्का सा अप करना है। अप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक, अभी उतना ज़्यादा विजिबल नहीं है, जैसे ओपन होगा मैं दिखाऊंगा, एक लीवर रहता है, उसको लेफ़्ट साइड में दबाना है, प्रेस करना है और बोनेट को अप कर लेना है। और यहाँ से इसका एक स्टैंड रहता है, इस स्टैंड को रिलीज करना है। रिलीज करके इसको ऐसे लगा देना है। अब ये हो गया इंजन। इस लीवर के बारे में मैं बोल रहा था, इसको इस तरफ ऐसे पुल करना है। पुल करते ही यहाँ से हट जाता है, यहाँ पे जो लॉक रहता है इसका, और ये बाहर रिलीज हो जाता है। मैं आपको बता दूँ ये डीजल इंजन है, ख़ासतौर पे पेट्रोल इंजन थोड़ा सा इससे नेक्ड होता है। इस पर थोड़ा इंसुलेशन के लिए प्लास्टिक वगैरह ज़्यादा यूज किया जाता है। ये जो एरिया आप देख रहे हैं ये है एयर फिल्टर एरिया। ये इंजन के जस्ट ऊपर ही रहता है, किसी किसी गाड़ी में साइड में रहता है। यहाँ पे आपको इंजन के जस्ट ऊपर ही मिलेगा। अब यहाँ पे आपको बैटरी का सेटअप मिल जाएगा आपको, जो कि आपके इंजन को स्टार्ट करने में हेल्प करता है ख़ास तौर पे। ये जो दिख रहा है आपको ये है फ्यूज। यहाँ से आप फ्यूज को ओपन कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, एक गाड़ी के अंदर और एक इंजन साइड में दो तरफ फ्यूज मिलते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे एक डायग्राम बना रहता है। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि कौन सा फ्यूज किस चीज़ के लिए है और उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे आप जो भी कमी बेसी है आप खुद से भी कर सकते हैं या फिर कोई अच्छे से मैकेनिक के से करा सकते हैं। इसको मैं बंद कर देता हूँ। अब ये आपको दिख रहा होगा, इसको कहते हैं ग्लो प्लग इंटरफेस यूनिट। ये बहुत ही मेन इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। इससे गाड़ी का, ये गाड़ी के इंजन को बूस्ट करता है और आप जैसे इग्निशन देते हैं बूस्ट करके स्मूथली गाड़ी के इंजन को ऑन करवाने में हेल्प करता है। इस तरफ आपको ये जो कैप दिख रहा है, यहाँ से आप अपने वाशर को, जो वाशर का पानी होता है, इस वाशर का यहाँ से आप भर सकते हैं और जैसे ही ख़त्म होगा भर दीजिए। उसके बाद यहाँ इस रास्ते जाता है ऊपर और आपके वाशर को पानी देता है। अब इस तरफ ये हो गया कूलेंट बॉक्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ख़ास तौर पे कभी भी आप अपनी गाड़ी को अगर ज़्यादा लंबे दूरी से अगर लेके आ रहे हैं या फिर दो चार दस किलोमीटर चला के, तो कभी भी इसको ओपन मत करिए। इस पे लिखा हुआ भी है नेवर ओपन हॉट, मतलब अगर अगर ये हॉट है, गाड़ी का इंजन हीट है, तो इसको ओपन अगर करेंगे तुरंत बाहर आ जाएगा और आपका हाथ वगैरह जला देगा।
ये इंजन को कूल करता है। यहाँ से देखिए पाइप लगा हुआ है, ये जाता है सीधे रेडिएटर में और इंजन में, और इंजन को कूल करता है। काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है ये। अब इस तरफ आप देखिए, सबसे नीचे आप देखिए, वहाँ पे वहाँ पे आपको सबसे नीचे अल्टरनेटर दिख रहा होगा। अल्टरनेटर इंजन के मैकेनिकल पावर को इलेक्ट्रिकल पावर में कन्वर्ट करके इसके बैटरी को चार्ज करता है। साथ ही साथ जो अंदर का कंपोनेंट हैं उनको पावर सप्लाई देता है। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल होता है अल्टरनेटर का। यहाँ पे आपको रेडिएटर दिख जाएगा, ये रेडिएटर है, ये इंजन को कूल करता है, रेडिएटर से कूलिंग होता है। साथ ही साथ एसी को भी ये मतलब इसी के रास्ते कूलिंग होता है। अब इस तरफ आपको ये है इंजन फ्यूल फिलअप करने के लिए ये रास्ता है, यहाँ से काफ़ी टाइटली फिट रहता है, ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा भी है इंजन ऑयल करके, तो यहाँ से इंजन ऑयल इंजन में जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे ये जो स्टिक है, जो फ्यूल स्टिक, इससे आप चेक कर सकते हैं कि कितना इसमें ऑयल है। मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूँगा कि आप नए ड्राइवर हो या फिर पुराने, लेकिन इसको टाइम टू टाइम चेक करते रहें। ये देखिए दो होल है, मैं जूम कर रहा हूँ, एक अप एक डाउन, तो उसी से पता लगेगा, उसके बीच में होना चाहिए आपका इंजन ऑयल। इसको इंसर्ट कर देते हैं। ये आप खुद से कर सकते हैं, मैकेनिक की ज़रूरत नहीं है। अब नीचे के तरफ वहाँ पे देखिए वो जो पट्टा टाइप का लगा हुआ है, बहुत ही मेन पार्ट होता है। आपको पता है कि अगर आप कार के इंजन को ऑन नहीं किए हैं तो आपका एसी नहीं चलता है। क्यों नहीं चलता है? उसका मेन कारण ये है, वो है एसी का कंप्रेसर। सबसे डाउन साइड में एसी का कंप्रेसर है और वो इंजन से कनेक्ट होता है। तो जब तक इंजन नहीं स्टार्ट होगा तब तक कंप्रेसर नहीं चलेगा। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, कभी भी अपनी गाड़ी को आप खड़ा करके एसी मत चलाइए। अगर एसी उस दौरान चलाते हैं तो इंजन पे काफ़ी ज़्यादा लोड होता है और थोड़े से प्रॉब्लम बढ़ जाते हैं। इसलिए कभी भी रनिंग पोजीशन में ही गाड़ी के एसी को चलाएं। अब आते हैं इस तरफ। ये देखिए जो राउंड टाइप का ब्लैक कलर का दिख रहा है, इसे बोलते हैं ब्रेक बूस्टर। काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहता है इसका ब्रेक बूस्टर का। ये देखिए यहाँ पे ब्रेक फ्यूल यहाँ से इंसर्ट होता है, ये वाला है। और साथ ही साथ ये वहाँ से देखिए ये जो ब्रेक लाइन आया हुआ है, देखिए ये आप उंगली को, ये दो ब्रेक लाइन है। ब्रेक लाइन आके ये है एबीएस यूनिट, इस गाड़ी का एबीएस यूनिट है। एबीएस यूनिट में ब्रेक लाइन आता है, ब्रेक लाइन उसके बाद ये एबीएस यूनिट से चार जगह जाता है। ये देखिए एक दो तीन चार, चारों ये पहियों में जाता है। मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी अंदर नीचे की तरफ। ये देखिए फर्स्ट वाला ये देखिए गया हुआ है। देखिए यहाँ से ये जो इसका है ब्रेक, ब्रेक लाइन यहाँ अंदर नीचे, नीचे में गया हुआ पहियों की तरफ। मैं आपको नीचे ले चल रहा हूँ, नीचे से दिखाता हूँ। ये देखिए ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आके ये नॉर्मल ये क्या नाम है रबड़ पाइप हो जाते हैं और ये आपका नीचे आता है इसके डिस्क में। तो इसको बोलते हैं एबीएस लाइन या फिर आप ब्रेक लाइन भी बोल सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे ब्रेक जो एबीएस का सेंसर होता है वो भी इधर ही आता है। मैं आपको बता दूं ये पूरा वर्क ब्रेक वगैरह का आपका जब इग्निशन ऑन रहेगा तभी होता है, इसीलिए क्योंकि ये पूरा इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल से होता है। और आप कभी भी देखिएगा, अगर आप अपने की को बाहर निकाले हैं और ब्रेक प्रेस कर रहे हैं तो ब्रेक नहीं लगता है। ये इसलिए नहीं लगता क्योंकि पूरा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम पे है ये, इसीलिए नहीं लगता। अभी इस तरफ देखिए, ये रेडिएटर से ये जो पाइप जा रहा है, ये पाइप जो आप देख रहे हैं एसी के कंप्रेसर का है और जाके वहाँ पे उस तरफ से ये चला जा रहा है केबिन के अंदर, और वहाँ पे जाके एक फ़ैन टाइप का लगा रहता है। वो फ़ैन इसको, इसके चिल जो ठंडे हवा को अंदर के तरफ फैलाता है और फिर ठंडा ठंडा हवा फ़ैन के रास्ते निकलता है। और उस तरफ ही एक आपको फ़ैन भी अंदर के तरफ लगा रहता है। अभी मैं दिखा नहीं पाऊँगा क्योंकि वो मुझे ग्लोव बॉक्स ओपन करना पड़ेगा और वो ओपन नहीं कर सकता हूँ अभी। दो तीन चीज़ आपको टाइम टू टाइम करना चाहिए, ख़ास तौर पे इंजन को, इंजन एरिया को आपको सफ़ा करते रहना चाहिए। ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करिए, लेकिन हल्का कपड़ा भिगो के आप इसको सफ़ा कर सकते हैं। और ख़ास तौर पे यहाँ से ये आप इसके इंजन ऑयल को चेक कर सकते हैं, तो ये टाइम टू टाइम पक्का चेक किया करिए। और यहाँ से आप इसके कूलेंट को चेक किया करिए, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। Stay safe, drive safe, thank you for watching.